राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? आज हम बात करने वाले एक मेन बोर्ड आईपीओ की, tolins tyres ipo की। इस आईपीओ के अंदर एक दिक्कत ये है कि ये आईपीओ जो है वो bajaj housing finance ipo के साथ में आ चुका है, सेम टाइम पे ओपन हो रहा है, तो लोगों का फोकस जो है ना वो अभी बजाज के आईपीओ के ऊपर है, तो इसलिए इस आईपीओ में डिमांड हमें कम दिखने को मिल रही है। बट चलिए देखते हैं कि कंपनी का बिजनेस कैसा है, फाइनेंशियल क्या चल रहा है, हमें इसे कंसिडर करना है नहीं करना। आपको detail strategy clear cut view मिल जाएगा, बस आप वीडियो में एंड तक बने रहना, कोई पार्ट पे स्किप मत करना। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके अभी के अभी बेल आइकन कर लीजिए। आपको मेरे चैनल के ऊपर ऐसे ही आईपीओ रिव्यूज की वीडियोस, उसके साथ साथ कॉर्पोरेट एक्शंस की वीडियोस मिलती रहती है, जिससे आपके स्टॉक मार्केट के अंदर कोई मौके मिस नहीं होते। तो फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन कर लेना, जैसी मेरी वीडियो आएगी आपको उसका मैसेज मिल जाएगा। इस कंपनी का नेम है tolins tyres limited. इस कंपनी की स्टार्टिंग 2003 के अंदर हुई थी। इनका बिजनेस जो है वो टायर रिट्रेडिंग सॉल्यूशन प्रोवाइड करने का है इंडिया के अंदर, और साथ में ये 40 अदर कंट्रीज के अंदर भी अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं, जिसके अंदर Middle East, East Africa, Jordan, Kenya, Egypt जैसी कंपनी, कंट्री शामिल है। कंपनी के बिजनेस को टू वर्टिकल्स में डिवाइड किया गया है। First one is tyre manufacturing और second one is tread rubber manufacturing. यहाँ पे इसके साथ साथ कंपनी ने अपने प्रोडक्ट्स के नेम मेंशन कर रखे हैं, आप उसको पढ़ सकते हैं। कंपनी की थ्री मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी वर्किंग के अंदर है और साथ में इनके कुछ क्लाइंट के नाम इन्होंने मेंशन करे हैं, जैसे कि Marangoni GRP, Kerala agro machine corporation, Redlands motors, tyre grip जैसे कुछ कंपनी है जो क्लाइंट लिस्ट में शामिल है। तो ये हमें इनके बिजनेस का मोटा मोटा आइडिया लग चुका है कि कंपनी किस सेगमेंट से बिलोंग करती है। अब चलते हैं इनके फाइनेंशियल्स पे और चेक करते हैं रेवेन्यू और प्रॉफिट किस स्पीड से ग्रो कर रहा है। अगर हम फाइनेंशियल की बात करें तो यहाँ पे आपको डाटा शो नहीं हो रहा है, बट मैंने इसके इनके आरएचपी से डाटा नोट कर लिया है, मैं आपको शेयर कर देता हूं कि 2023 में क्या हुआ था और 2022 से क्या हुआ था, वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर कर देता हूं। एसेट्स की बात करें तो 2022 के 24 तक, मार्च 2024 तक कंपनी के पास में 221 करोड़ के एसेट्स थे। रेवेन्यू का ट्रेंड देखें तो 22 से 23 के अंदर रेवेन्यू जो है वो हल्का सा 4% ग्रोथ शो करी थी, बट 23 से 24 के अंदर रेवेन्यू में काफी अच्छी ग्रोथ हुई थी। यहाँ पे 90% कंपनी ने रेवेन्यू में ग्रोथ शो करी है। प्रॉफिट का ट्रेंड देखें तो काफी लाजवाब ट्रेंड है कंपनी का। 22 फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने सिर्फ 60 लाख का प्रॉफिट रिकॉर्ड किया था और वहीं 23 फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने 5 करोड़ का प्रॉफिट बना लिया है। मतलब मोटा मोटा आप कह सकते हो 8 गुना प्रॉफिट हो चुका है 22 से 23 फाइनेंशियल ईयर के अंदर। और 23 से 24 की बात करें तो वहां भी रफली 5 गुना से ऊपर का प्रॉफिट कंपनी ने रिकॉर्ड कर लिया है। तो कंपनी का प्रॉफिट जो है वो काफी तेजी से कंपनी का बढ़ता जा रहा है। रिजर्व कंपनी के पास में 85.07 करोड़ के है और जो कि उधारी चल रही है 78.77 करोड़ की, तो ये भी इतना इशू की बात नहीं है। तो बिजनेस के अंदर कंपनी का प्रॉफिट काफी तेजी से इंक्रीज कर रहा है, मतलब कंपनी का बिजनेस काफी स्पीडली इंक्रीज कर रहा है।
केपीआई के अंदर आरओई 25.87 परसेंट की है, आरओसी 36 परसेंट की है, डेट इक्विटी रेशियो 0.78 का है, ईपीएस कंपनी काफ़ी अच्छी है 8.48 की है और प्राइस अर्निंग रेशियो जो है वो 26.64 का है। अगर हम सेक्टर की बात करें तो सेक्टर का एवरेज प्राइस अर्निंग रेशियो जो है वो आपके पास 28 से 30 के आसपास का है। तो इस सेक्टर के कंपैरिजन में कंपनी ने प्राइसिंग थोड़ी सी कम रखी है, मतलब हल्का सा मौका दिया है पैसा बनाने का रिटेलर्स को। बट इसमें दिक्कत एक है कि ये आईपीओ जो है वो बजाज हाउसिंग फाइनेंस के आईपीओ के साथ ओपन हो रहा है, मतलब ये आईपीओ 9 से लेके 11 तक ओपन रहेगा और अलॉटमेंट 12 को मिलेगा, 13 को आपका रिफंड या फिर डीमेट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे और 14 16 को इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। टाइमिंग जो है वो बजाज के आईपीओ से क्लैश कर चुकी है और सबका मेन फोकस वहां पे ही है, तो इसलिए इस आईपीओ के अंदर उतनी डिमांड नहीं दिख रही है, क्योंकि जिसके पास फंड लिमिटेड है ना वो पहला फोकस वहीं करने वाले हैं। bajaj housing finance IPO के अंदर हर कैटेगरी के अंदर अलॉटमेंट चांसेस कितने हैं, कितने पब्लिक का नंबर आने वाला है, हमें किस कैटेगरी फोकस करना चाहिए, आपके पास फंड कम है तो कहां फोकस करना चाहिए, रिटेल में करो, शेयरहोल्डर में करना चाहिए, बिग एचएनआई में करना चाहिए, स्मॉल एचएनआई करना चाहिए, कितने कितने लोड सप्लाई करना चाहिए, उन सब के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो एक बना दी है। अगर आपने उसको देखा नहीं है तो जाके फटाफट से देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको कहां अप्लाई करना है। उस वीडियो के बाद में आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि bajaj housing finance IPO में हमें किस कैटेगरी अप्लाई करना है, कितने लोड सप्लाई करना है, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। 215 से लेके डबल टू सिक्स इसका प्राइस रखा गया है। आपको अप्लाई जो है डबल टू सिक्स से करना होगा। टोटल इशू का साइज काफी छोटा है, 230 करोड़ का इशू साइज है, जिसमें से 200 करोड़ का आपका फ्रेश इशू है और 30 करोड़ का आपके पास ओएफएस है। रिजर्वेशन की बात करें तो रिटेल कैटेगरी के अंदर इसमें 53968 एप्लीकेशन यस होने वाली है। स्मॉल एचएनआई के अंदर आपके पास 550 यस होगी और बिग एचएनआई के अंदर आपके पास 1101 पब्लिक का नंबर आने वाला है। लोड साइज समझ लेते हैं। रिटेल कैटेगरी की एप्लीकेशन बन जाएगी आपके पास 14916 से, स्मॉल एचएनआई की बन जाएगी 208824 से और बिग एचएनआई की बन जाएगी आपके पास 1014288। तो ये तीन कैटेगरी में से किसी एक कैटेगरी में आपको अप्लाई करना होता है। काफ़ी लोग ये क्वेरी कर देते हैं कि सर हमें अलॉटमेंट मिलता ही नहीं है, हमने अप्लाई करना बंद ही कर दिया है, तो ऐसा मत करा करो। अगर आपको काफ़ी टाइम से अलॉटमेंट नहीं मिल रहा है तो आप एक ट्रिक होती है कि आप किसी और डिफरेंट ब्रोकर के अंदर अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए और वहां से अप्लाई कीजिए। ये एक ट्रिक है, आप इसका यूज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर free demat account open link mention कर दी गई है, आप जाकर फटाफट से अकाउंट ओपन कर लीजिए ताकि आपका विद इन वन टू डे में अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप उससे जो आने वाले आईपीओ है, बजाज का आईपीओ है, उसमें अप्लाई कर पाओगे। अब चेक कर लेते हैं कि इस आईपीओ के gmp कितने चल रहे हैं और हमें इसमें क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है वो देख लेते हैं।
अगर हम इस आईपीओ के पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो फाइनेंशियल कंपनी काफ़ी अच्छी चल रही है, केपीएस डाटा सारा काफ़ी अच्छा है, प्राइसिंग रेशियो काफ़ी रीजनेबल है, अच्छा है, पैसा बनाने का मौका दिया गया है। बट एक नेगेटिव पॉइंट क्या है कि ये आईपीओ जो है वो बजाज के आईपीओ से क्लैश कर चुका है, वही सेम टाइमिंग पे आईपीओ आया है, जिसके कारण इसमें डिमांड काफ़ी कम हो गई है। बट ये एक मौका भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पे अगर सब्सक्रिप्शन कम आया तो आपके Allotment के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर हम gmp की बात करें, प्रीमियम की बात करें, तो आपके पास इसकी प्रीमियम जो है वो स्टार्टिंग उनकी 11% से हुई थी और वो बढ़कर अभी चले गए हैं 13% के आसपास। तो इसको हम कंसिडर कर सकते हैं। मैं फाइनल डिसीजन इसका लास्ट डे बनाऊंगा कि इसमें मुझे अप्लाई करना है नहीं करना। तब तक इसके gmp सस्टेन करने चाहिए 10% के ऊपर और इसके अंदर क्यूआईबी का, बिग प्लेयर्स का अच्छा रिस्पॉन्स आना चाहिए, तो हम इसके अंदर अप्लाई करने का प्लान कर सकते हैं। मेरा फाइनल डिसीजन जो है वो मैं आपको हमेशा की तरह टेलीग्राम पर, WhatsApp पर शेयर कर दूंगा और इसके साथ साथ आपको वहां पर डेली सभी आईपीओ के gmp सब्सक्रिप्शन जानकारी मिलती रहेगी कि किस आईपीओ में क्या क्या चल रहा है सिस्टम। तो अगर आपने अभी तक उनको ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लेना ताकि आपको हर एक चीज़ की अपडेट मिलती रहे। लिंक उनका डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके अलावा कोई भी क्वेरी हो आपकी तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन है। मैं आपकी हर एक क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करता हूँ। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपने कर लिया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना ताकि इस आईपीओ में क्या करना है और क्या नहीं करना वो सबको क्लियर हो सके और लोग स्टार्टिंग से ही अपना फंड को अरेंज करके अपना डिसीजन बना सके कि कहाँ कहाँ अप्लाई करना है उनको। तो करते हैं वीडियो का पैकअप, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.